हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल Teaching Talks में। आज हम डिस्कस करेंगे हिंदी का टॉपिक कारक। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देखते हैं। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाता है उसे कारक कहते हैं। देखिए, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप से, जैसे मान लीजिए ये एग्जाम्पल है, राम ने धर्म के लिए बाण से रावण को मारा, तो यहाँ पे राम संज्ञा शब्द है। तो यहाँ पे क्या डेफिनेशन में कहा गया था, संज्ञा या सर्वनाम। यहाँ पे संज्ञा है कि जिस रूप से उसका संबंध वाक्य के अन्य शब्दों से जाना जाता है। ये वाक्य के अन्य शब्द हैं और ये जो नए शब्द का प्रयोग किया गया है इसके द्वारा अन्य शब्दों का संबंध बताया गया है। तो ये जो नए शब्द है ये कारक है। अब देखिए कारक के प्रकार। कारक आठ प्रकार के होते हैं। कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। अब इसको हम एक सीक्वेंस में लर्न करेंगे। जैसे कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए या को, अपादान से संबंध का के की रा रे री ना ने नी, अधिकरण में पर संबोधन हे अरे। इस तरह से हम इसके प्रकारों को लर्न करेंगे। अब देखिए एक एग्जाम्पल करते हैं पहले। राम ने धर्म के लिए बाण से रावण को मारा। अब देखिए कर्ता के लिए ने कारक का प्रयोग किया है, तो देखिए यहाँ पे कर्ता है राम, तो राम ने, तो ने लगा है, तो ये कौन सा कारक होगा, कर्ता। धर्म के लिए, धर्म के लिए, तो यहाँ पे धर्म क्या है, संप्रदान के लिए। देखिए संप्रदान के लिए हमने यहाँ पे लिखा है संप्रदान के लिए। और बाण से, किससे मारा, बाण से, तो यहाँ पे ये क्या होगा, करण। कर्ता ने कर्म को करण से रावण को मारा। किसको मारा, रावण को। तो यहाँ पे रावण क्या है, कर्म है ना जी। कर्ता ने कर्म को, तो यहाँ पे को प्रयोग हुआ है, तो ये क्या होगा, रावण कर्म होगा। और हे भगवान मेरी रक्षा करो, ये तो सिंपल है, संबोधन किया जा रहा है हे भगवान, ठीक है, मेरी रक्षा करो, तो ये कौन सा है, संबोधन। इसमें आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे को दो बार आया गया है, को दो बार है, एक बार यहाँ है को और एक बार संप्रदान में है को। तो अब जब भी एग्जाम्पल आएगी तो आप कंफ्यूज तो इसमें हो गई, कर्म में भी को है और संप्रदान में भी को है। तो इस कंफ्यूजन को कैसे दूर करेंगे? देखिए जो कर्म वाला को है वो तो आप सिंपल सेंटेंसेस में यूज़ करेंगे, जैसे भगवान श्री कृष्ण ने कई राक्षसों को मारा, तो ये सिंपल सेंटेंस है। राक्षसों को क्या होगा यहाँ पे, कर्म कारक है। और जो संप्रदान वाला को है कि जब भी देने का भाव होगा या उपकार होगा तब संप्रदान कारक आएगा, ठीक है। देने का भाव या उपकार होगा तो संप्रदान कारक। और इसी तरह से से भी दो बार है, से अपादान में से और करण में से। तो इन दोनों को कैसे लर्न रखेंगे? जो करण करण कारक है उसमें जो से का प्रयोग है वो एक तरह से साधन के लिए किया जाएगा, साधन के लिए, जैसे क्रिया का साधन बताने के लिए से का प्रयोग किया जाएगा करण कारक में। और अपादान में, अपादान का थोड़ा यहाँ पे देखिए, अपादान में जो से का प्रयोग होगा वो या तो भय दर्शाने के लिए, अलगाव, दूरी, तुलना या घृणा दर्शाने के लिए किया जाएगा। तो भय दर्शाने के लिए क्या किस तरह से दे, देखिए एग्जाम्पल देखिए, जैसे वो शेर की दहाड़ से डर गया, तो इस इस एग्जाम्पल में देखिए दहाड़ से, यहाँ पे जो से का प्रयोग है उससे पूरे वाक्य पढ़िए, वह शेर की दहाड़ से डर गया, तो इसमें भय का भाव है, तो ये होगा अपादान कारक। इसमें जो से है वो अपादान के लिए प्रयोग किया गया है। और अलगाव के लिए एग्जाम्पल देखिए, जैसे पेड़ से पत्ता गिरता है, और ये काफ़ी रिपीटेड एग्जाम्पल है, पेड़ से पत्ता गिरता है। तो यहाँ पे जो पेड़ से पत्ता गिरता है, अब इस से से आप कैसे पता लगाएंगे कि ये अपादान है, क्योंकि इसमें अलगाव शो हो रहा है ना, बिछड़ रहा है वो पेड़ से एकदम अलग हो रहा है, तो पेड़ से पत्ता गिरता है, ये कैसा एग्जाम्पल होगा, ये होगा अपादान का। और दूरी के लिए, दूरी के लिए मान लीजिए सुरभि का घर स्कूल से दूर नहीं है, तो यहाँ पे दूरी, इस एग्जाम्पल में दूरी बताई गई है, तो ये कौन सा होगा, अपादान। और तुलना के लिए एग्जाम्पल देखिए, रीमा का गला कशिश से मधुर है, तो इसमें तुलना की गई है, उनकी मधुर आवाज़ की तुलना की गई है, या किसी भी तरह की कोई भी तुलना की जाए तो उसमें अपादान कारक होगा। और घृणा के लिए जैसे अरुण को छिपकलियों से घृणा है, तो इसमें घृणा दर्शाई गई है, तो ये कौन सा कारक होगा, अपादान कारक। और करण वाला हमने कर लिया, जो करण वाला से है वो साधन के रूप में प्रयोग किया जाएगा, जैसे किसी भी क्रिया का साधन बताने के लिए, ठीक है। तो ये हमारे कारक यहीं पे कंप्लीट होते हैं, बहुत इजी है, एक बार आप इसको बिल्कुल खुद से प्रैक्टिस कीजिए। तो अब हम इसकी थोड़ी एक्सरसाइज कर लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है रोहित हारमोनियम बजाता है, तो ये तो बिल्कुल सिंपल एग्जाम्पल है। रोहित क्या है यहाँ पे, कर्ता। कौन बजा रहा है हारमोनियम, रोहित बजा रहा है, तो ये क्या है, कर्ता।
किसी भी प्राणी को कष्ट पहुंचाना घोर अपराध है। प्राणी को, अब को का प्रयोग कहाँ किया गया था? कर्ता ने कर्म को, कर्म के लिए आगे किया था, करण से, संप्रदान के लिए या को। तो कर्म और संप्रदान दोनों में को था, लेकिन ये कौन से वाला, इसे कौन सा कारक होगा इसमें? इसमें कर्म कारक आएगा, कर्म। क्यों आएगा? क्योंकि संप्रदान में तो जब भी देने का भाव या उपकार होगा तब प्रयोग किया जाएगा संप्रदान कारक, या लेकिन यहाँ पे कोई भी देने का भाव या उपकार नहीं है। इसमें एक सिंपल सेंटेंस कहा गया है कि किसी भी प्राणी को कष्ट पहुंचाना घोर अपराध है, तो ये क्या होगा? कर्म। आगे नेक्स्ट एग्जाम्पल है, सच्ची मित्रता हृदय से जन्म लेती है। हृदय से, तो ये, ये भी से दो बार आता था, एक बार आता था करण, करण से और एक बार आता है अपादान में। तो अपादान में तो हमने किया था भय, अलगाव, दूरी, तुलना और घृणा, लेकिन इसमें कोई भी नहीं है, तो ये कौन सा होगा? ये होगा करण। नेक्स्ट देखिए, गीता अपनी किताब संदीप को दे रही है। संदीप को दे रही है, इसमें को, संदीप को दे रही है, तो इसमें देने का भाव है, तो इस, ये क्या होगा? देने का भाव किसके लिए यूज करते हैं? संप्रदान के लिए। दान से याद रखिए संप्रदान, देने का भाव या उपकार करना। रोहन अपने पिताजी के लिए चश्मा लाया, पिताजी के लिए लाया, किसी और के लिए लाया, उप, देने का भाव ये उपकार करना, तो किसी और के लिए लाया, तो ये कौन सा होगा? संप्रदान। भगवान श्री कृष्ण ने कई राक्षसों को मारा, राक्षसों को मारा, तो को कर्म। और जून में गर्मी की छुट्टियां होंगी, जून में कैसे करेंगे? कर्ता ने कर्म को करण से, संप्रदान के लिए या को अपादान से, संबंध का के की अधिकरण में पर, तो ये कौन सा है? अधिकरण में तो एक ही में आता है ना, अधिकरण, तो ये अधिकरण होगा। पल भर में लड़का कक्षा से बाहर चला गया, पूरी कक्षा से बाहर एक लड़का गया है, तो इसमें अलगाव शो रहा, शो हो रहा है, तो ये कौन सा होगा? अपादान। तो ये आठ जो भेद हैं इसके, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कोई भी एचपी एग्ज़ाम हो उसमें कारक से रिलेटेड तो क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे Hindi section में, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसे अच्छे से करके जाएंगे तो बिल्कुल इसके क्वेश्चन आप करके आएंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।